अगर किसी कहानी, किसी भी चीज़ का सारांश लिखना होता है तो हमें सबसे पहले कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं। वो होती हैं कि उसके मेन पॉइंट, उसमें क्या बताया गया। तो ईशावास्योपनिषद की मैंने दो वीडियो बनाई थी, एक क्वेश्चन की और एक अर्थ व्याख्या की, तो उसमें बताया था मैंने। कोई बात नहीं, इसमें बता दें। देखिए यार, ईशावास्योपनिषद में मुख्यतः चार पॉइंट आप ध्यान में रखिए। पहला कि कर्म, इसमें कर्म के बारे में बताया गया। दूसरा है कि आत्मा अनात्मा क्या होती है, आत्मा का स्वरूप। तीसरा जो होती है वो है विद्या और अविद्या और उसकी उपासना के फल। चौथा जो है वह है संभूति और असंभूत की उपासना का वर्णन। आप इन्हीं चारों पर ध्यान दें, आप आराम से सारांश लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने मतलब समझाने के लिए और आपको आसानी से समझ में आ जाए इसलिए मैंने यहाँ पे जो चीज़ें हैं डिवाइड करके लिखी है आपको समझाने में। अब देखो लिख के अब दिखा नहीं सकता क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा, तीन चार घंटे लग जाएंगे वीडियो में और आप लोग देखेंगे नहीं, और हम चाहते भी हैं कि शॉर्ट वीडियो में सारी चीज़ समझ में आ जाए। तो देखिए जो कर्म का उपदेश है, ये हेडिंग है कर्म का उपदेश। अगर हम इस अपने के सारांश में हम पूरा लिखते हैं तो चार भागों में मैंने पहले वो डिवाइड कर रखा है आपको समझाने के लिए, तो मैं बताता जाऊंगा, आप उस तरह से लिखते जाइए या आप सुनते जाइए। देखो पहला जो है कर्म के बारे में बताया गया है, मैंने बताया था। तो उस पॉइंट में हम क्या लिख सकते हैं, इन संसार में शास्त्र विहित कर्मों को करते हुए ही सौ वर्ष पर्यंत जीने की इच्छा करें। इस प्रकार तुम देहाभिमानी के लिए अन्य कोई ऐसा मार्ग नहीं है जिससे तुम कार्य में लिप्त न हो। हमारे पास देह है यानी कि शरीर है, हम कुछ भी कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, वह हमें क्या करता है, उसमें कार्य में लीन कर रहा है। अब दूसरा जो पॉइंट था मैंने बताया था कि आत्मा के स्वरूप का वर्णन बताया, तो आत्मा के बारे में आप क्या जानते हैं, अब उसके बारे में लिखना है। चारों पॉइंट को ध्यान में रख के आपको रिलेट करते जाइए, थोड़ी थोड़ी जगह मिलाते जाइए, आपका सारांश बन जाएगा। अब आत्मा के बारे में बताया गया था कि यार वह आत्मतत्व अपने स्वरूप से कभी भी विचलित नहीं होने वाला है। वह मन की तरह चंचल नहीं है कि एक दूसरे से, एक स्थान से दूसरे स्थान चला जाए, वह स्थिर होता है। <clears throat> उस आत्मतत्व की सत्ता इंद्रियों से भी परे है, इसलिए इसे इंद्रियों से प्राप्त नहीं किया जा सकता। जी हाँ यार, वो स्थिर रहता है, मन चंचल रहता है, मन को तो स्थिर कर सकता है, और यह बहुत तेज गति वाला होता है, अगर यह बहक गया तो इसे संभाल नहीं सकते। और तो और कि वह अन्य गतिशील पदार्थों का स्थिर होने पर भी अतिक्रमण कर जाता है। उस आत्मतत्व का अस्तित्व होने पर भी वायु समस्त जीवों के प्रवृत्ति रूप कर्मों का विभाजन करता है। वह आत्मा गतिशील भी है और नहीं भी है, वह अत्यंत दूर भी है एवं अत्यंत समीप भी। यार आत्मा सबके अंदर है, हमारे जीव जंतु जो भी आसपास देख रहे हैं सबके अंदर आत्मा है। तो जो तुम्हारे पास भी है, दूर भी है, समीप भी है, वह आत्मतत्व सबके अंदर भी विद्यमान है, वह सबके बाहर भी है। अस्तित्व में है तो भाई अंदर बाहर सभी जगह होगी। वह आत्मा सर्वत्र व्याप्त है, शुद्ध है। भाई आत्मा ज़ाहिर सी बात है शुद्ध है, कभी मरने वाली नहीं है, अमर अजर है, अक्षत रह, रह, रहित है, स्नायु रहित है, निर्मल है, पाप रहित है, कोई इस पे पाप नहीं लगा सकता। और नित्य सिद्ध नाम के प्रजातियों के लिए कर्तव्य पदार्थों का विभाजन किया गया है। ज़ाहिर सी बात है ऐसा ही होगा भाई। अब जो चौथा पॉइंट मैंने बताया था, ये आत्मा के बारे में आप जितना कुछ जानते हैं वो लिख लीजिए। पहले आप कर्म के बारे में लिख लीजिए, जो बताया अभी सुन के वो लिख लीजिए। आत्मा के बारे में क्या जानते हैं लिख लीजिए। अब आती है विद्या। विद्या विद्या क्या होती है भाई? जाहिर सी बात है जो इसमें जो बताया गया कि जो उपासक विद्या की उपासना करते हैं वे गहन अंधकार में प्रवेश करते हैं, और जो विद्या में अनुरक्त हैं वे उनसे भी अधिक अंधकार में प्रवेश करते हैं। जाहिर सी बात है यार, <laughs> समझ आ गया विद्या क्या चीज़ होती है। विद्या ज्ञान से भिन्न ही फल होता है तथा अविद्या कर्म से भिन्न फल होता है, ऐसा हमने साधु जनों से सुना। साधु जनों का मतलब यहाँ है कि जो ज्ञानी पुरुष है, यानी कि जिससे हमारे शिक्षक हो गए। और हमारे लिए उस तत्व की व्याख्या की गई है जो प्राणी विद्या और अविद्या दोनों को एक साथ जानता है, वह विद्या से मृत्यु को पार करके विद्या से अमृत को प्राप्त सकता है। यानी कि जिसके पास विद्या है भाई, वो विद्या के सहारे वह मतलब बुराइयों को, कठिनाइयों को पार करके अच्छे मुकाम तक पहुंच सकता है। अब जो मैंने चौथा पॉइंट बताया था आप उसे भी इसमें मिला दीजिए और बड़ा हो जाएगा। और सारांश का मतलब ये होता है कि जो सारी चीज़ें हैं समावेश करना। अब हमने कर्म, आत्मा और विद्या के बारे में ऐड कर दिया। और चौथी चीज़ जो है वह संभूति और असंभूत की उपासना का वर्णन है। मतलब कहने का मतलब कि जो प्राणी संभूत की जो प्राणी संभूत की उपासना में संलग्न संलग्न रहते हैं वे घोर अंधकार में प्रवेश करते हैं, तथा जो संभूत की उपासना में रत रहते हैं वे मानो उनसे भी अधिक घोर अंधकार में प्रवेश करते हैं। यार संभूत असंभूत दोनों भ्रम वाली चीज़ें हैं, तो आप कोई सा भी काम करो वो आपको अंधकार में ही ले जाएगी। पर यह है कि कम अंधकार में कैसे जाना है और आप उससे ज़्यादा अंधकार में कैसे जाना है, आप दोनों को पढ़ लीजिए, समझ आ जाएगा। और जो इसके कुछ पॉइंट यह है कि कार्य ब्रह्मा की उपासना से भिन्न ही फल होता है तथा अव्याकृत प्रकृति की उपासना से भिन्न फल प्रतिपादित किया गया है, ऐसा हमने बुद्धिमानों से सुना है, जिन्होंने हमारे लिए उस तत्व की व्याख्या की थी जो मनुष्य असंभूत तथा संभूत इन दोनों को एक साथ जानता है, वह मनुष्य संभूत की उपासना से मृत्यु को पार करके असंभूत की उपासना द्वारा अमृत को प्राप्त कर सकता है। जाहिर सी बात है यार, यदि आप दोनों जानते हैं तो आप दोनों के थोड़ा थोड़ा चीज़ें लेके, संभूति तो भाई आपको बहुत ज़्यादा भ्रम में डालती है, पर असंभूति जो आती है वो उससे थोड़ा हम प्रयत्न कर सकते हैं, हो सकता है निकल सकते हैं। इसीलिए दिया गया कि भाई हम अमृत को प्राप्त कर सकते हैं।
तो यार बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखा और आज ज़ाहिर सी बात है आपको समझ में आ गया होगा। और अगली वीडियो के लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, आप तक अगली वीडियो पहुंच जाएगी।